Hello students, welcome to this online session. Last class में अपन ने एडिशन स्टार्ट किया था। एडिशन में क्या था? एडिशन क्या होता है? किन्हीं भी दो नंबर्स को, किन्हीं भी दो चीज़ों को जोड़ना। अगर अपने पास फाइव फ्लावर्स है जैसे और फोर फ्लावर्स और है, इस side five flowers and four flowers, इन दोनों को अगर ज्वाइन करना होगा तो ये दोनों क्या हो गए? फोर, फाइव एंड फोर, तो इनको काउंट कर दो, one two three four five six seven eight nine, ये क्या हो गया? ज्वाइनिंग। अब इन दोनों को five flowers and four, four flowers को अपन ने जब ज्वाइन किया तो ये कितने हो गए? नाइन फ्लावर्स हो गए। ऐसे ही क्या होगा कि अब इसका क्या होता है, एडिशन का एक साइन होता है, जिस जो क्या होता है ये, ये क्या होता है एडिशन का साइन। एडिशन को अपन इस साइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर मेरे को बोलना होगा कि जैसे अपन ने किया था अभी five flowers and four flowers, इनका एडिशन करना है, इनको ज्वाइन करना है, तो एडिशन करना है तो फाइव और ये फोर फ्लावर्स थे, इनके बीच में अपन क्या कर देंगे, एडिशन का साइन लगा देंगे। और ये किसका साइन होता है, इक्वल्स टू का साइन होता है ये। तो इन दोनों को ज्वाइन करके ऐड करके जो आंसर अपना नाइन आया था वो अपन इधर लिख देंगे। अब जैसे है इधर ये एग्जाम्पल दे रहा है six and seven make thirteen, means मतलब ये बोल रहा है सिक्स और सेवन जब मिलते हैं, ज्वाइन होते हैं तो क्या बनाते हैं, थर्टीन बनाते हैं। तो अपन को इसको साइन के साथ रिप्रेजेंट करना है। तो six and seven, six and seven makes है, तो six plus seven is equals to thirteen. ये क्या हो गया, ये जो सेंटेंस था इसका रिप्रेजेंटेशन हो गया कि इसको कैसे अपन को शो करना है, कैसे अपन को लिखना है। Eight and three make eleven means it means eight plus three is equals to eleven. ये क्या हो गया कि अपन ने इनको क्या किया, जो अपन को सेंटेंस में दे रखा था कि कोई भी दो चीजें मिलकर ज्वाइन होती है, इन दोनों को जब अपन ज्वाइन करते तो ये नंबर बनता है। तो ये अपन ने क्या किया था, इनको रिप्रेजेंट किया था। अब है ये क्या दे रखा है, write the addition fact one is done for you. अपन को ये एडिशन करना है, अब एक अपन को कर रखा है तो अपन इसी से समझ लीजिए क्या है, बहुत सारे लोटस है। सबसे पहले अपन को क्या करना है, ये वाला, ये रहा प्लस का साइन, अब ये कितने लोटस है? One two three three lotus है ये। और ये कितने? वन टू और इनके बीच में क्या है? एडिशन का साइन है। अपन ने क्या किया इसको ऐसे रिप्ले रिप्रेजेंट किया है। अब इनको three flower three lotus plus two lotus मिलकर कितने बनाते हैं? One two three four five ये क्या हो गया? फाइव लोटस हो गए अपने पास। तो ये क्या था कि अपन को कैसे रिप्रेजेंट करना है, ये शो किया था इसने। अब अपन खुद से करते हैं कुछ कुछ एग्जाम्पल्स अब नेक्स्ट ये क्या है? बनाना है। कितने अब काउंट करते हैं? One two three four five और ये कितने? इनका ये क्या है? एडिशन का साइन है तो five banana add one two three five plus three five banana plus three banana कितने होता है? One two three four five six seven eight ये कितने हो गए? एट जब अपन ने फाइव बनाना एडिशन एडिशन का साइन इट मीन्स प्लस बोल सकते हैं अपन इसको प्लस थ्री बनाना कितना हो गया? एट बनाना अब नेक्स्ट ये क्या है? हैंड्स है one two three four four addition it means plus भी बोल सकते हैं अपन इसको plus one two three one two three four five six seven. It means four plus three is equals to seven. अब अपन कुछ दूसरे एग्जाम्पल्स भी लेते हैं, जैसे मैं सम लूँ, मेरे पास क्या है? ट्रायंगल्स है।
अब मैं बोल दूं ये कितने ट्राइंगल है, one two three and four. Four plus, plus का साइन आएगा, अपन को एडिशन करना है, two one two is equals to four plus two कितना हो गया, one two three four five six. Four plus two is equals to six. अब नेक्स्ट मैं कुछ स्टार्स लेती हूँ। अब ये कितने स्टार्स है, one two three four five, five plus का साइन है, plus one two three four five, five plus five, five stars थे और फाइव स्टार्स और थे, इन दोनों को ऐड करना था, it means plus करना था। कितना हो गया, one two three four five six seven eight nine and one zero ten. Five plus five is equals to ten. अब क्या था, अपन ने इन एग्जाम्पल्स के थ्रू देखे थे और कुछ एग्जाम्पल अपन ने खुद ने भी किए थे। आप ही अपनी बुक्स में करना, आप ही अपनी बुक्स में करना, ये आपका होमवर्क है। नेक्स्ट आगे अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.